कि नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार एक नौलाकर क्लासेस पर तो दोस्तों ये फूड इंस्पेक्टर एक्जाम 2022 के जो एक्जाम के तयारी कर रहे हैं उनके लिए प्रैक्टिस सेट 7 है ये 7 नंबर का ये जो है जीके और जीएस जीएस प्ल पटवारी आने वाले जो भी एक्जाम है उसका भी अगर आप तयारी कर रहे हैं तो इमपोर्टेंट रहने वाला है यहां सभी में काम आने वाला तो सारे कोश्चन को आप जरूर प्रैक्टिस करिए इसमें इतिहास भोगोर और कंप्पूटर से कोश्चन सामिल किया गया ह टॉप 20 कोश्चन इसमें सामिल किया गया है तो सारे कोश्चन आप साल जरूर किजेगा कितने कोश्चन आप से बन रहा है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताईएगा चलिए पहला कोश्चन सुरू करते हैं सुरू करने इस पहले चैनल में आप अगर नए है तो साखाव में भाजित हुआ था तो देखिए कि साखक के साशन काल में ही नार महायान दो साखाव में हुआ तो शही आंसर है आपका कनीस्क आंसर आजाएगा भी आपका बहुत ही इंपारटन होने के भी संभावनाय बन जाती है चलिए नेक्स्ट क्यों आगे बढ़ते हैं अगे बढ़ने इस पहले अगर आप टेलीग्राम जॉइन नहीं कि हैं पीडियेफ पाना चाहते हैं इस तरह से प्रश्णों का तो पीडियेफ के लिए हमारे दिस्क्रिप्शन के सबसे उपर में लिंक दे दिया हूँ आपका टेलीग्राम चैनल का या हमारे नाम से एक नलाकर सर्च भी करेंगे तो भी आप जॉइन कर सकते हैं चलिए थर्ड नमर का कोई चैनल भारती बैपार पर कमपनी का एका धिकार कीस चार्टर एक टके तहत कर दिया गया याद रखेंगे बहुत ही important question है ये next question के आगे बढ़ते हैं छोब मंडल क्या छोब मंडल तो यहां आप देख सकते हैं छतरीक अच्छा है एक्च्छल में ये छोब हैसा होना चाहिए misprint हुआ है सुधार लेंगे छोब मंडल की मोटाई सरवाधिक कहां पर रह कि की सराजय का लोकनित्य ठांगटा है सही answer हो जाएगा आपका मड़ीपूर मड़ीपूर का लोकनित्य ठांगटा के नाम से जाना जाता है next question क्यों आगे बढ़ते हैं निमने लिखित में से कौन सी नदी ज्वार नद मुक का निर्मान करती है बहुत important है बहुत बार ये दोनों जो है ज्वार नद मुक का निर्मान करती है next question क्यों आगे बढ़ते हैं विश्व का सबसे बड़ा नदी दिप किस में है तो सही answer है ब्रह्म पूत्र में कहां ब्रह्म पूत्र में next question क्यों आगे बढ़ते हैं पूर्वी घाट और पस्चिमी घाट के मिलन इस्थ पर कौन सी पहाड़ी इस्थीत है तो इस तरह से question important रहता है इस तरह से question जो आप से आज practice कराया जा रहा है ये बहुत ही important है आप सारे के सारे इसे जरूर अभ्यास करें पूरा तो देखिए चार ओप्सन दिये गए हैं कौन सा है आपको समय भी दिया जा रहा है आप हिमालाई की उत्पत्ती सम्बंधित है तो हिमालाई की उत्पत्ती किस से सम्बंधित है तो सही answer हो जाएगा आपका हिमालाई की उत्पत्ती जो है प्लेट विवर्त निकी से सम्बंधित है नेक्स्ट question क्यों आगे बढ़ते हैं भारत की इस्थला कृति किस प्राचिन भू भाग की हिस्सा थी, सही आंसर आजाएगा आपका गुडवाना भूमी की हिस्सा थी, भारत की स्थला कृती ही जो है ये गुडवाना भूमी की हिस्सा थी, याद रखेंगे इंपोर्टेंट है ये, next question क्यों आगे बढ़ते हैं, सीप किला महतपूर्ण दर्रा है, जो इस्थी सही आंसर आजाएगा आपका सीप किला जो है कहां है, हिमाचल में इस्थीत है, कहां पर है, हिमाचल में, next question क्यों आगे बढ़ते हैं, कौन सी खाड़ी भारत को स्रिलंका से अलग करती है, बहुत important question, ये भी PSC में आपके पूछे गया question है, बहुत सारे question आप अगर exam दे रह साथ कुछ लंका से अलग करती है, आप सभी जानते हैं, पाक जल मडरूम, कौन सा पाक जल मडरूम, अब देखी इसी को मनार की खाड़ी के नाम से भी जानते हैं, तो इसे भी आपको याद रखने है, मनार की खाड़ी अलग करती है, अब देखी डूरंड क्या है, ये जो ह करती है विभाजित रेखाएं चलिए next देखते हैं आजीवक संपरदाय के संस्थापक कौन है तो देखिए आजीवक संपरदाय के संस्थापक कौन है आजीवक संपरदाय यह संपरदाय जो है बहुत important है इससे एक नएक question पूछा जाता है तो मखली पूत्र गोशाल या मखली गोशाल जो है यह आजीवा संपरदाय के संस्थापक है नेक्स्ट question क्यों बढ़ते हैं आजादी के पूर्व आजादी के पूर्व Congress के सरवाधिक समय तक अध्यक्षे कौन रहे तो यह आजादी के पूर्व Congress के सरवाधिक समय तक अध्यक्ष रहे सरवाधिक लंबे समय तक चलिए नेक्स्ट question क्यों बढ़ते हैं क्रांती कारी गतिवीधियों के तहद अभीनव भारत की स्थापना किसने की थी तो क्रांती कारी गतिवीधियों के तहद वीडी सावर करने किसने वीडी सावर करने 1904 में या सन भी आपको याद रखना है 1904 में अभीनव भारत की स्थापना की थी नेक्स्ट question अब देखिए इस question में आपको दो question ऐसे ही बन गए स्थापना और स्थापना और उस से संस्थापक से नेक्स्ट question देखते हैं सरवोदाय सब्द का सरवपथम प्रयोग की सने किया जो सरवोदाय सब्द का सरवपथम जो प्रयोग है इसको की सने किया सही answer हो जाएगा आपका महात्मा गांधी ने नेक्स्ट question क्यों आगे बढ़ते हैं जब computer boot किया जाता है अब computer से question है आपका जब computer boot किया जाता है तो क्या होता है तो इसका सही answer क्या होगा तो सही answer हो जाएगा operating system disk कसे RAM में copy किया जाता है next question के और आगे बढ़ते हैं और आप सभी जान रहें computer अभी कोई भी exam में आप देख लिजिए अगर syllabus में नहीं है फिर भी out of syllabus के तहट पूछ दिया जा रहे या कुछ भी तरीके से computer को question पूछा ही जाता है तो इसका तो आप अच्छे सेध्यन करेंगे चलिए post का पूरा नाम है post का पूरा नाम क्या होगा power on self test next question के और बढ़ते हैं computer से ही है किसके नियम किसके नियम में बताया गया है कि प्रतेक 18 माह में chip उपकरणों की संख्या दो गुनी हो जाती है तो देखे किसके नियम में है ये कि 18 माह में कह रहा है chip में उपकरणों की जो संख्या होती है वो दो गुनी हो जाती है तो ये मूर का नियम कहता है, किसका मूर का नियम याद रखेंगे नेक्स्ट कुश्चन के और आगे बढ़ते हैं भारत का प्रथम पूर कंप्यूटरी क्रिद डाग घर कौनशा है भारत का प्रथम पूर कंप्यूटरी क्रिद जो डाग घर है ये जो है सही आंसर है नई दिल्ली है मिलेंगे हम लोग next टुडियो में इसी तरह से मैं food inspector के आप तयारी कर रहे हैं तो चैनल को subscribe जरूर कर लिजेगा मैं जो है रोज practice set आपके लिए लाते रहूँगा जैसे ही आपके 50 नमबर का और जो भुक्ता सरक्षर अधिनयाम से संबंधित है उससे भी question आपको provide कराया जाएगा मिलते हैं next टुडियो में तब तक के लिए thank you